आज हम राजस्थान की विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए राजस्थान की मृदा से संबंधित टेन ईयर के क्वेश्चन आंसर करेंगे। इन सभी क्वेश्चनों के जो उत्तर है, आंसर है, वह Rpsc तथा Rssb द्वारा जारी की गई आंसर की के हिसाब को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर।
कृषि विभाग राजस्थान के मृदा वर्गीकरण के अनुसार रेवरीना मृदा पाई जाती है। आंसर फर्स्ट राइट गंगानगर में, श्री गंगानगर में रेवरीना प्रकार की मृदा। नंबर टू, रह कलर एवं ऊसर किस मृदा के अन्य नाम है? आंसर ए करेक्ट, लवणीय मृदा के अन्य नाम है ऊसर, कलर एवं।
राजस्थान की मिट्टी की विशेषता, विशेषता यानी रंग कैसा है, उसका रूप कैसा है, उसकी प्रकृति कैसी है, उसमें कौन से तत्व है, उसकी उर्वरक क्षमता कैसी है, इसी के आधार पर राजस्थान की मिट्टी को नौ भागों में बांटा है। जो मानचित्र की सहायता से आप समझ लोगे, जैसे भूरी रेतीली कछारी मिट्टी है, वह घग्गर नाली क्षेत्र में है, रेतीली मृदा है, लवणीय मिट्टी है, वह पाली जालोर जिले में है, भूरी रेतीली मिट्टी है, यह अरावली के दोनों तरफ है, लाल पीली मिट्टी और ये काली मिट्टी, कछारी मिट्टी। यूएसडीए के अनुसार राजस्थान की मृदा का वर्गीकरण United States Department of Agriculture America के वैज्ञानिकों ने राजस्थान की मृदा को पांच प्रकार से विभाजित किया है। एंटीसोल्स ये इस क्षेत्र में पाई जाती है, मानचित्र की सहायता से आप समझ समझ जाओगे ये क्षेत्र कौन सा है। और इसके बाद एरी एरिडोसोल्स मृदा ये अरावली और इसके मध्य में पाई जाती है। और ये इंसेप्टिसोल्स मृदा इस क्षेत्र में पाई जाती है। वर्टिसोल्स मृदा हाड़ौती प्रदेश में और एल्पीसोल ये मेवाड़ प्रदेश में। थ्री, राजस्थान में निम्नलिखित कौन से जिलों में लाल लोमी मिट्टी पाई जाती है? आंसर बी करेक्ट, डूंगरपुर एवं उदयपुर जिले में लाल लोमी मृदा पाई। क्वेश्चन फोर, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदाएं लिथोसोल्स भी कहलाती है? आंसर सी करेक्ट, पर्वतीय मृदा, पर्वतीय मृदा लिथोसोल्स मृदा। फाइव, राजस्थान में मिट्टी अपरदन का सर्वाधिक क्षेत्र पाया जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट, हाड़ौती पठार में मिट्टी अपरदन सॉइल इरोजन है वो सर्वाधिक पाया जाता है इस हाड़ौती के पठार में चंबल नदी के। निम्न में से कौन सा एक कारण राजस्थान में मृदा अपरदन से नहीं संबंधित नहीं है? ए जंगल कटना, वायु अपरदन, जलीय अपरदन, इन तीनों से राजस्थान में मृदा का अपरदन होता है, सबसे ज़्यादा होता है वायु अपरदन से। सेकंड है जलीय अपरदन और हिमानी क्रिया यानी ग्लेशियन एक्शन से बर्फ वगैरह नहीं जमती है यहाँ पर राजस्थान में, तो यहाँ इस कारण मृदा का अपरदन हिमानी। क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट से दें। राजस्थान की अधिकांश वर्षा किन मानसूनी पवनों से होती है? ऑप्शन ए पूर्वी हवाएं, बी पश्चिमी हवाएं, सी दक्षिणी पश्चिमी हवाएं, डी इनमें से कोई नहीं।
लवणीय मृदाओं को किस विधि से सुधारा जा सकता है? ऑप्शन सी करेक्ट, जिप्सम का यूज करके। लवणीय या क्षारीय मृदाओं के लिए जिप्सम का यूज करके मृदा को सुधारा जाता है। और अगर मृदा एसिडिक नेचर की हो, अम्लीय प्रकृति की हो, तो उसके सुधारने के लिए चूने का यूज किया जाता है, लाइम का यूज। नेट राजस्थान के कौन से तीन जिले गहरी भूरी काली मृदा रखते हैं? राजस्थान में गहरी भूरी काली मृदा हाड़ौती प्रदेश में पाई जाती है और हाड़ौती प्रदेश में जिले आते हैं वह कोटा, बूंदी, झालावाड़, बारां जिले आते हैं। तो ये जिले ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा। इन क्षेत्र में गहरी भूरी काली मृदा पाई जाती है राजस्थान में, कोटा, बूंदी और नौ पाली नागौर तथा अजमेर जिले में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? Rpsc के द्वारा पूछा गया है क्वेश्चन है, इसका आंसर टू करेक्ट माना उन्होंने, धूसर भूरी ग्रे ब्राउन जालोड मृदा। और सही में इसका आंसर क्या होता है? भूरी रेतीली मृदा पाई जाती है पाली नागौर और अजमेर। जहाँ प्रतिवर्ष प्राकृतिक रूप से मिट्टियों का नवीनीकरण होता है वह क्षेत्र है ऑप्शन फोर करेक्ट, खादर प्रदेश। चंबल नदी के बहाव के कारण यहाँ पर मिट्टियों का नवीनीकरण होता रहता है। Option four correct. Question eleven, Rajasthan की मिट्टियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा ऑब्लिक कौन से कथन सत्य हैं? नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। थार मरुस्थल अर्थात राजस्थान मरुस्थल में बलुई मिट्टी का निर्माण ग्रेनाइट और बलुआ पत्थर पत्थर सेलों से बलुई मिट्टी का निर्माण हुआ है। यह कथन गलत है। ऑप्शन टू सेकंड ऑप्शन दक्षिणी भाग उदयपुर, बांसवाड़ा और डूंगरपुर क्षेत्र में ग्रेनाइट, नीस और क्वार्ट्ज सेलों से लाल लोमी मिट्टी का निर्माण हुआ है। यस, ये ऑप्शन सही है। ऑप्शन थ्री हड़ौती प्रदेश दक्षिणी पूर्वी भाग में बेसाल्ट लावा के शरण से काली मिट्टी का निर्माण हुआ है। यह स्टेटमेंट करेक्ट है। ऑप्शन फोर राजस्थान के दक्षिणी भाग में दक्षिणी भाग में फास्फेटिक सेलों के शरण से मिश्रित लाल मिट्टी का निर्माण हुआ है। यह भी स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन सेकंड, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। ये अपना आंसर टू करेक्ट होगा।
चलो, राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी मृदा पाई जाती है? ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट, एरिडोसोल्स एवं एंटीसोल्स प्रकार की मृदा राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्र में।
क्वेश्चन थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन से जिले में सर्वाधिक प्रतिभूमि है? आंसर ए करेक्ट, जोधपुर जिले में सर्वाधिक प्रतिभूमि।
फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा जिला शुष्क पश्चिमी कृषि जलवायु प्रदेश में सम्मिलित किया जाता है? Answer D correct.
फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? एक तरफ मृदा के प्रकार, दूसरी तरफ जिले दे रखे हैं। एरिडोसोल उदयपुर जिले में नहीं, एल्फीसोल ये उदयपुर क्षेत्र में होती है, गंगानगर बीकानेर में नहीं। इंसेप्टिसोल भीलवाड़ा पाली, यस ये ऑप्शन करेक्ट है। वर्टिसोल हाड़ौती प्रदेश में पाई जाती है, ना कि जोधपुर और बाड़मेर जिले में। Option C correct. Question sixteen, मरुस्थल विकास कार्यक्रम में केंद्र और राज्य के वित्तीय अंशदानों का अनुपात है। आंसर ए करेक्ट, पिचहत्तर अनुपात पच्चीस, सेवेंटी फाइव। सेवनटीन, वह जिला युग्म जहां लाल व पीली मृदा पाई जाती है। ऑप्शन डी करेक्ट, अजमेर व सिरोही जिला जहां लाल व पीली मिट्टी। राजस्थान की मृदा में लवणीयता व क्षारीयता की समस्या कहाँ पाई जाती है, कौन से जिले में पाई जाती है? Answer A correct, Pali, Jalore, Barmer क्षेत्र में लवणीय व क्षारीयता की समस्या राजस्थान में।
इस राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में अवनतिका अपरदन गली इरोजन की समस्या मुख्यतः होती है? Option D correct.
Rajasthan के नागौर, पाली, बाड़मेर एवं जैसलमेर जिलों में मुख्यतः कौन सी मृदा पाई जाती है? आंसर ए करेक्ट, बलुई मृदा, सैंडी सॉइल प्रकार की मृदा।
ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है? आंसर डी करेक्ट, अतिवृष्टि मरुस्थलीकरण। रह, कल्लर एवं ऊसर किस मृदा के अन्य नाम है? आंसर ए राइट, लवणीय मृदा के अन्य नाम है ये रह, कल्लर एवं ऊसर मृदा। यह राजस्थान के पाली, बाड़मेर और जालोर क्षेत्र।
थ्री, राजस्थान की मरुस्थली बालू का प्रमुख स्रोत निम्न में से क्या है? आंसर ए राइट, प्राचीन नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी।
फोर, राजस्थान में एल्फीसोल कहाँ नहीं पाई जाती? Option A Kota, B Baran, C Jhalawar, D Bundi.
Hadoti Pradesh में वर्टिसोल प्रकार की मृदा पाई जाती है, न कि एल्फीसोल, इसलिए Rpsc ने इस क्वेश्चन को डिलीट कर दिया है।
मिट्टी के प्रकार और जलवायु प्रदेश, किस जलवायु प्रदेश में कौन सी मिट्टी पाई जाएगी, ये अमेरिका के वैज्ञानिकों के अनुसार है। एरिडोसोल मृदा शुष्क एवं अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश में पाई जाती है।
एनसेप्टिसोल मृदा अर्धशुष्क और आर्द्र जलवायु प्रदेश में पाई जाती है। इसके बाद एल्फिसोल मृदा है और वर्टिसोल मृदा है। एल्फिसोल मृदा उपार्द्र एवं आर्द्र जलवायु प्रदेश में पाई जाती है। वर्टिसोल आर्द्र एवं अति आर्द्र जलवायु प्रदेश हाड़ौती प्रदेश में मुख्यतः वर्टिसोल मृदा पाई जाती है। एल्फिसोल उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर में। पीएच है वो छः पॉइंट पाँच से सात पॉइंट पाँच होता है। लवणीय भूमि पर सबसे अधिक क्षेत्र किस जिले में है? लवणीय परतीय भूमि का सबसे अधिक क्षेत्र किस जिले में है? तो वह पाली जिले में है। यह ध्यान में रखना है, लवणीय परती भूमि का क्षेत्र। लवणीय क्षारीय मिट्टियों में किस उर्वरक का सर्वाधिक उपयोग होता है? तो अमोनिया सल्फेट, गोबर की खाद, ग्वार एवं तथा जिस्म का प्रयोग किया जाता है। मरु विकास कार्यक्रम किस वर्ष में प्रारंभ किया गया? राजस्थान में मरु विकास कार्यक्रम है, उसका किस वर्ष प्रारंभ किया गया? तो ये उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में संचालित किया गया। राजस्थान के सोलह जिलों में के पिचासी खंडों में यह संचालित किया जाता है। यहाँ पर केंद्रीय सरकार व राज्य सरकार का कितना योगदान होता है? पचहत्तर अनुपात पच्चीस योगदान होता है इसमें।